नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश तिवारी और आप देख रहे हैं jyotishmantraa. आज मैं उन सभी बच्चों को जो क्लास ट्वेल्थ में है उनका रिजल्ट बताने वाला हूं। जैसे कि आपने मेरे थंबनेल में देख लिया होगा कि उसमें लिखा है कि cbse board exam result declared, ऐसा कुछ लिखा है। इसका मतलब ये आप सोच रहे होंगे कि यार मैं तो झूठ बोल रहा हूँ, अभी तक रिजल्ट तो आया नहीं। लेकिन मैं आपको इस साल की जो मेथड है वो बताऊंगा जिसके थ्रू आप घर बैठे जान सकते हो कि आपका रिजल्ट इस साल कैसा आएगा, कौन से सब्जेक्ट में कितने नंबर आएंगे ये तक आपको पता चल जाएगा। और साथ ही आपको परसेंटेज पता चल जाएंगे कि आपके इस साल कितने परसेंटेज बनने वाले हैं, क्योंकि आपको शायद पता होगा कि इस साल जो रिजल्ट है वो स्कूल ही बना रहा है और सारा जो प्रोसेस है, सारे जो मेथड है कि किस मेथड से वो बना रहे हैं, वो सारी मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ, ताकि आप अभी से निश्चिंत हो जाए कि आपके कितने परसेंट बनने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सभी लोग अपनी अपनी मार्कशीट ले आइए, टेंथ क्लास की और इलेवेंथ क्लास की, और क्लास ट्वेल्थ में जो एग्जाम आपने दिए होंगे उनके नंबर भी आपको पता ही होंगे, चाहे वो पी टी वन के हों या टर्म वन के हों या प्री बोर्ड के, सबके नंबर आपको पता ही होगा। तो आप अपने सारे नंबर्स और टेंथ और इलेवेंथ की मार्कशीट लेके बैठ जाइए और मेरे साथ साथ आप कैलकुलेशन करते जाइए। जैसे कि इस समय आप एक मार्कशीट देख रहे होंगे, ये क्लास टेंथ की एक किसी बच्चे की मार्कशीट है। क्लास टेंथ का कैलकुलेशन कैसे करना पहले मैं बताता हूँ आपको। क्लास टेंथ का जो हाईएस्ट सब्जेक्ट है, जो जिनमें ज़्यादा मार्क्स आए हैं, थ्री ऐसे सब्जेक्ट चुनना है जिसमें ज़्यादा मार्क्स आए हैं, उन सभी मार्क्स को आपको ऐड करना है। जैसे मैं देखता हूँ यहाँ पर इस पर्टिकुलर आपने देखिए इसमें 78, ये देखिए 75 और 72, ये थ्री सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें बाकी दो सब्जेक्ट से ज़्यादा मार्क्स आए हैं। तो आपको थ्री बेस्ट थ्री सब्जेक्ट लेना है। तो इन तीनों सब्जेक्ट को पहले आप ऐड कर लीजिए, तीनों सब्जेक्ट के मार्क्स को आप ऐड कर लीजिए। अगर मैं 78, 75 और 72 को ऐड करता हूँ तो 225 आता है। अगर मैं 225 को 3 से डिवाइड करता हूँ, क्योंकि मुझे एवरेज निकालना इन बेस्ट थ्री सब्जेक्ट का, तो 3 से डिवाइड करने पे कितना आया, 75 मार्क्स आए। ठीक है, आपके हिसाब से, आपकी मार्कशीट के हिसाब से कोई और नंबर होंगे, हो सकता है आपकी मार्कशीट में ये नंबर नहीं कुछ और नंबर होंगे। तो जो पाँच में से जो बेस्ट नंबर है उसको आप पिक करेंगे और फिर उनको ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद 3 से डिवाइड कर देंगे, ये आ, ये आ जाएगा आपका एवरेज। अब इस एवरेज का आपको 30% निकालना है। जो भी आपका आंसर आया हो 3 से डिवाइड करने के बाद उसका 30% निकालेंगे। 30% निकालना कितना आसान है, देखिए आप, मैंने लिखा है यहाँ 75, इसका 30 और अपान में 100 मतलब परसेंट। अब इसको इससे डिवाइड कर दीजिए, जो भी आपका आंसर आएगा वो कितना हो जाएगा 22.5, जो कि मैंने 23 लिख दिया है राउंड ऑफ करके। इसी टाइप से आपका भी जो भी आंसर आए वो आप लिख लीजिए। ये हो गया 23 नंबर। टेंथ क्लास से आपको इस प्रकार से आपकी मार्कशीट में जो भी नंबर होंगे उसके जो बेस्ट थ्री सब्जेक्ट है उन सब्जेक्ट्स के नंबर्स को ऐड करना है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपकी थ्योरी मार्क्स है उसी को ऐड करना है, आपको प्रैक्टिकल के एग्जाम या इंटरनल एग्जाम जो होते हैं उसको ऐड नहीं करना है। ये मैंने जो भी नंबर दिए हैं थ्योरी में से नंबर दिए हैं, ठीक है। तो आपने ऐसा कर लिया, ये 23 मार्क्स आए, मेरी मार्कशीट के हिसाब से 23 आया, आपकी मार्कशीट के हिसाब से कुछ और आएगा। ये तो होगा टेंथ का काम।
ठीक है, सभी को समझ में आया। देखिए मैं फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि आपको टेंथ क्लास की जो मार्कशीट है उसके जो बेस्ट थ्री मार्किंग सब्जेक्ट है ना, जिसमें ज़्यादा मार्क्स आए हैं तीन सब्जेक्ट में, उसको आपको पिक करना है। उन तीनों सब्जेक्ट के मार्क्स को ऐड करना है। ऐड करने के बाद थ्री से डिवाइड करना है, ये आपका एवरेज हो जाएगा। एवरेज का फिर आपको थर्टी परसेंट निकालना है, वो निकाल के आप एक तरफ रख लीजिए। ये मैंने ट्वेंटी थ्री है, ये मैंने अपने अलग कर लिया। अब मैं चलता हूँ इलेवंथ क्लास की मार्कशीट में। अब ये मेरे पास एक इलेवंथ क्लास की मार्कशीट है और मैंने किसी कॉमर्स वाले बच्चे का एग्जाम्पल लिया है। आप चाहें तो साइंस वाले बच्चे का एग्जाम ले, एग्जाम्पल ले सकते हैं, किसी का भी ले सकते हैं। मैंने अभी किसका लिया है, एक ऐसा बच्चा जिसने कि कॉमर्स स्ट्रीम ले रखी उसका एग्जाम्पल लिया है। ये क्या है कि थ्योरी में उसके मार्क्स आए, लेकिन ध्यान रखना है ये ईयर एंड एग्जाम की बात कर रहे हैं ना, टर्म टू वाला जो एग्जाम हुआ था आपका, उस एग्जाम की बात कर रहा हूँ इलेवंथ क्लास के। इलेवंथ क्लास के टर्म टू एग्जाम, यानी एक पीटी होता है, एक टर्म वन होता है, मतलब मिड टर्म होता है, और एक लास्ट में टर्म टू होता है। तो टर्म टू वाले एग्जाम में कितने नंबर आए वो उसकी बात कर रहा हूँ, वो भी थ्योरी में। तो ये थ्योरी में उसके नंबर आए इंग्लिश में सिक्सटी, इकोनॉमिक्स में सेवेंटी, मैथमेटिक्स में सेवेंटी फाइव, अकाउंटेंसी में अकाउंटेंसी में सिक्सटी फाइव और बिजनेस स्टडी में सेवेंटी। ये मार्क्स उसके आए हैं आउट ऑफ एट्टी, क्योंकि सभी पेपर एट्टीज़ के होते हैं तो सब एट्टी में से ये मार्क्स आए हैं। आप हो सकता है आप साइंस स्ट्रीम के बच्चे हो और फिजिक्स लिखा हो, फिजिक्स हो सकता है सेवेंटी मार्क्स का, तो आप सेवेंटी में से करिए, ऐसा कुछ नहीं। जो जिस जितना भी आपका मार्क्स है, चाहे या फिर आपने कंप्यूटर साइंस ले रखा हो सकता है वो फिफ्टी मार्क्स का हो, तो आप फिफ्टी में से करना है। जिस जो भी आपके दे रखे हैं उसी में से आपको कैलकुलेशन करना है। चलिए, तो मैंने क्या करा, यहाँ पे इनके सभी के जो मार्क्स यहाँ पे दे रखे थे सिक्सटी, सेवेंटी, सेवेंटी फाइव, इनके थर्टी परसेंट निकालना। आपको इलेवंथ क्लास का थर्टी परसेंट निकालना है। तो ये देखिए मैंने लिखा सिक्सटी का थर्टी परसेंट कैसे निकालते हैं, सिक्सटी लिखा इंटू में थर्टी अपान हंड्रेड कर दिया, ये कैंसिल हो गया, ये सिक्स थ्री जे एट्टीन, ये एट्टीन मार्क्स आ गए। इसी टाइप से मैंने सेवेंटी के लिए किया, सेवेंटी इंटू थर्टी अपान हंड्रेड, तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन। इसी तरह से मैंने सारे नंबर निकाल लिए और यहाँ पे लिख दिया twenty three, twenty, twenty one, twenty one और एट्टीन। ये मार्क्स आए मेरे इलेवंथ क्लास में। टेंथ क्लास का मैंने अभी पहले बताया, अब इलेवंथ क्लास का ये। इलेवंथ क्लास में आपको क्या करना है, जो भी आपके मार्क्स से थ्योरी में, चाहे वो सेवेंटी का पेपर हो या एट्टी का पेपर हो या फिफ्टी का पेपर हो, आपको थर्टी परसेंट निकालना है। ये मैंने थर्टी परसेंट निकाल के सारे नंबर यहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। ये मैंने कॉमर्स के स्टूडेंट, कॉमर्स स्ट्रीम वाले स्टूडेंट के लिए मैं करके बता रहा हूँ आपको, ठीक है। अब ये सारे नंबर मैंने अलग कहीं लिख के रख लिए, आपने टेंथ के भी अलग लिख के रख लिए, ट्वेंटी थ्री मार्क्स आए थे मेरे हिसाब से। यहाँ पे मैंने अलग अलग सब्जेक्ट के मार्क्स लिख के रख लिए। अब मैं चलता हूँ ट्वेल्थ क्लास में। ये ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट है। ट्वेल्थ क्लास की मतलब ये जो बीच में आपने एग्जाम दिए ना, P T one term one year exam दिए, उसकी मार्कशीट है ये। तो यहाँ पे देखिए ये यूनिट टेस्ट लिए है, यूनिट टेस्ट का मार्क्स लिखे हैं, यहाँ पे टर्म वन के मार्क्स लिखे हैं, यहाँ प्री बोर्ड के मार्क्स लिखे हैं, ठीक है। ये सभी सभी सब्जेक्ट के मार्क्स लिखे हुए हैं। आपको ये देखना है कि इन तीनों टेस्ट में या तीनों एग्जाम में सबसे अच्छा परफॉर्मेंस आपका किस एग्जाम में रहा है।
जैसे क्या आपका यूनिट टेस्ट में सबसे अच्छा एग्जाम रहा, परफॉर्मेंस रहा है, या टर्म वन में रहा, या प्री बोर्ड में रहा, जिसमें भी आपका सबसे अच्छा परफॉर्मेंस रहा आप उसी को पिक करना है। लेकिन ये ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं हो कि आपने एक सब्जेक्ट के लिए टर्म वन ले लिया, एक सब्जेक्ट के लिए आपने पीटी ले लिया, एक सब्जेक्ट के लिए आपने प्री बोर्ड ले लिया, ऐसा नहीं करना। आपको एक ही कोई एग्जाम चूज़ करना है जिसमें लगभग सभी के सभी में परफॉर्मेंस आपका अच्छा हो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से जो मेरी मार्कशीट यहाँ पे दे रखी है, इसके हिसाब से मुझे प्री बोर्ड सबसे अच्छा परफॉर्मेंस लगा है, तो मैं प्री बोर्ड को पिक कर लेता हूँ। अब मुझे क्या करना है, इस प्री बोर्ड वाले जो नंबर है उसका मुझे क्या करना है, फोर्टी परसेंट निकालना है। यानी कि ये लिखा मैंने sixty eight into forty upon hundred, तो मेरा आएगा seventy, twenty seven point two. तो मैं इसको ट्वेंटी सेवन ही लिखूंगा क्योंकि पॉइंट टू को अगर हम राउंड ऑफ करेंगे तो पीछे ही जाएगा, आगे नहीं जाएगा। पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव के बाद आगे जाता है। इसी टाइप से ये सेवेंटी मार्क्स है तो सेवेंटी करूँगा, seventy into forty upon hundred, तो ये आ जाएगा twenty eight zero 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 cancel, twenty eight marks आ गए। इसी तरह से नेक्स्ट इन सभी का मैं कर लूँगा। तो मेरे पास जो क्लास ट्वेल्थ का जो इंटरनल एग्जाम थे, मतलब मेरे जो, अ, स्कूल बेस्ड एग्जाम थे, उसमें क्या मार्क्स आए, ट्वेंटी सेवन आए, ट्वेंटी एट आए, थर्टी आया, थर्टी आया और थर्टी वन आया। ये मार्क्स मेरे आए, ये भी मैंने अलग निकाल के रख लिए हैं। फिर से बता रहा हूँ मैं आपको, अब मैं शुरू से आपको फिर से बता देता हूँ। ये टेंथ का था, टेंथ में मेरे जो आए थे नंबर कितने, ट्वेंटी थ्री आए थे, मैंने एवरेज निकाला था। इलेवंथ में मैंने क्या करा था कि अलग अलग सब्जेक्ट का मैंने यहाँ निकाल लिया था, eighty, eighteen, twenty one, twenty three, twenty और ट्वेंटी वन, और इसी प्रकार से मैंने ट्वेल्थ के भी निकाल लिए, ये twenty seven point two, twenty eight, thirty, thirty four point, इसको मैंने ओवरऑल मतलब इसको मैंने राउंड ऑफ करके आगे बना लिया, ठीक है। ये तीनों सब्जेक्ट, ये तीनों एग्जाम के जो मार्क्स है, अब मुझे क्या करना है, ट्वेल्थ क्लास की जो फाइनल मार्कशीट बना रहा हूँ वहाँ पे मुझे पुटअप करना है। अब करना क्या है इसमें देखिए, ये जो ट्वेल्थ क्लास के जो नंबर आए थे ट्वेंटी थ्री, ये नंबर मुझे ट्वेल्थ क्लास की जो फाइनल मार्कशीट बना रहा हूँ उस सभी सब्जेक्ट के सामने मुझे ट्वेंटी थ्री लिखना है, हर सब्जेक्ट के सामने। देखिए बताता हूँ कैसे। ये मैंने ट्वेल्थ क्लास की फाइनल मार्कशीट निकाली, ये thirty percent of tenth class theory लिखा, तो देखो मैंने twenty three, twenty three, twenty three सभी सब्जेक्ट के सामने लिखा। यही मेथड है जो हमको, अ, cbsE ने सल दिया है, यानी टेंथ क्लास के जो मार्क्स रहेंगे थर्टी परसेंट वो सभी सब्जेक्ट के लिए यूज़ करना है सेम मार्क्स, ठीक है। इसके बाद देखिए जो इलेवेंथ क्लास की था, इलेवेंथ क्लास में इंग्लिश की जगह पे इंग्लिश वाला लिखना है, इकोनॉमिक्स की जगह पे इकोनॉमिक्स वाला लिखना है, मैथमेटिक्स की जगह मैथमेटिक्स। यानी क्योंकि ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इलेवेंथ क्लास में जिस बच्चे ने जो स्ट्रीम ली होगी, ज़ाहिर है सेम स्ट्रीम उसने ट्वेल्थ में भी ली होगी, तो जो इधर सब्जेक्ट होंगे वही सब्जेक्ट उधर भी होंगे उसके, ऐसा अपन मानते हैं। तो सारे सब्जेक्ट के मार्क्स उन सारे सब्जेक्ट के मार्क्स की जगह पे लिख दीजिए। तो देखिए मैं ट्वेल्थ क्लास पे वाली मार्कशीट पे गया और थर्टी परसेंट ऑफ इलेवेंथ क्लास था, तो मैंने eighteen, twenty one, twenty three, twenty और ट्वेंटी वन लिख दिया। देखिए यहाँ पे मैं बता देता हूँ फिर से कि मेरे इलेवेंथ में क्या था, eighteen, twenty one, twenty three, twenty और ट्वेंटी, ये मार्क्स थे। यही मार्क्स मैंने ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट में भी लिखे हैं, ये देखिए।
ठीक है, अब मैं चलता हूँ, मैंने आपको बताया था ट्वेल्थ के बारे में, ये ट्वेल्थ के बारे में था 27.2, 28, 30, 30, 31। ठीक है, यही मार्क्स देखिए मैंने यहाँ फाइनल वाली मार्कशीट में भी लिखा है 27, 28, 30, 30 और 31। क्लियर। तो वो सारे जो कैलकुलेशन मैंने किए थे वो इस मैंने फाइनल वाली मार्कशीट है इसके अंदर मैंने पुटअप कर दिए। ओके, अब मुझे देखना है कि मुझे प्रैक्टिकल में कितने मार्क्स मिले हैं। तो आपको मालूम है कि ये जो मैंने सब्जेक्ट लिए हैं वो सारे सब्जेक्ट 80 मार्क्स के थे, तो प्रैक्टिकल 20 का होगा जाहिर है। अब 20 में से आपको स्कूल ने कितने मार्क्स दिए हैं ये लगभग लगभग सब बच्चों को पता ही रहता है, और नहीं तो वो टीचर से पूछ भी सकते हैं कि उनको कितने नंबर मिले। तो देखिए यहाँ पे मेरे हिसाब से जो आ, मैंने कैलकुलेशन किया है उसके हिसाब से एक बच्चे मतलब इंग्लिश में 19 मार्क्स मिले हैं, इकोनॉमिक्स में 18 मिले हैं, मैथमेटिक्स में 19, अकाउंटेंसी में 17 और बिजनेस स्टडी में 18, ये मार्क्स मिले हैं। अब मैंने क्या करा कि ये 23 प्लस 18 प्लस 27 प्लस 19 इन सबको प्लस किया तो ये मेरा टोटल आया, यानी कि इंग्लिश में मुझे आउट ऑफ 100 87 मार्क्स मिले हैं। ठीक है, इसी टाइप से अगर मैं इकोनॉमिक्स में जाऊंगा तो आउट ऑफ 100 मुझे 90 मार्क्स मिले हैं। इसी टाइप से ये ये होगा, इसी टाइप से ये, इसी टाइप से ये, सारे को मैंने क्या करा कि इन सारे 30%, 30%, 40% और प्रैक्टिकल एग्जाम इन सबको ऐड कर दिया तो मेरे पास ये मार्क्स आए। ठीक है, ये मार्क्स आ गए। अब इन सभी मार्क्स को मुझे क्या करना है, ऐड करना है, ये तो आपको पता ही है। इन सभी को मैंने ऐड करा तो 455 नंबर यहाँ पे आए हैं आपके, 455। चलिए ये जो मेरा 455 मार्क्स है, क्योंकि मेरे पास 5 सब्जेक्ट है तो मुझे 500 से इसको डिवाइड करना है, तो मैंने 500 से डिवाइड किया तो 91% आपके बने हैं इस साल। इस मार्कशीट के हिसाब से इस बच्चे के 91% मार्क्स बनेंगे। आपने भी अपना कैलकुलेशन कर ही लिया होगा, जो मैंने जिस तरह से मैं बताता जा रहा हूँ वैसे आपने भी कैलकुलेशन किया होगा, तो आपके भी कुछ ना कुछ यहाँ पे आपके आंसर आया होगा, या 90 आया होगा, 80 आया, कुछ भी आया होगा। चलिए अब आप सोच रहे हो कि ये जो मैंने बताया है वही वही परसेंटेज आपके बनेंगे, तो ऐसा नहीं है, थोड़ा ध्यान रखिए। मैं आपको समझाता हूँ कि इसमें क्या अंतर आ सकता है। देखिए इसके बाद होता है, इसके बाद होगा मॉडरेशन, उसमें थोड़ा बहुत आगे पीछे आपके नंबर आ सकते हैं। क्यों आ सकते हैं उसका भी रीज़न मैं आपको बताता हूँ कि बोर्ड ने जो पॉलिसी बनाई है उसके हिसाब से पिछले तीन साल का जो रिजल्ट है आपके स्कूल का, उसके हिसाब से आपके नंबर कम ज़्यादा हो सकते हैं। वैसे तो अगर ये सिस्टम नहीं रखते हैं पिछले तीन साल का तो यही बनते जो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन क्योंकि उन्होंने पिछले तीन साल का रिजल्ट को भी कंसिडर किया है कि आपके स्कूल में पिछले तीन साल में किस प्रकार का परफॉर्मेंस रहा है, तो स्कूल के परफॉर्मेंस भी आपको इफ़ेक्ट करेगा। हो सकता है आपने बहुत अच्छी पढ़ाई की हो, आपने इस साल बहुत अच्छे नंबर लेके आए हों, लेकिन क्योंकि पिछले जो आपका बैच था उन्होंने अच्छे नंबर नहीं लेके आए थे, उनके परसेंटेज बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं थे, इस वजह से आपके परसेंटेज पे थोड़ा दिक्कत आएगी, थोड़ी कम ज़्यादा हो सकते हैं। ठीक है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि आप बाद में मुझे बोलोगे सर आपने जो बताया उस हिसाब से तो हमारे नंबर आए ही नहीं है, तो थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। लेकिन ये ध्यान रखना है कि पिछले जो तीन साल का रिकॉर्ड है उसके हिसाब से, पिछले तीन साल का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से आपके परसेंटेज में ज़रूर से ज़रूर फ़र्क पड़ेगा।
हो सकता है जो बहुत अच्छा पढ़ने में नहीं हो उसके भी अच्छे मार्क्स आ रहे हों और बहुत ज़्यादा अच्छे पढ़ने में हो उसके भी थोड़े से कम हो सकते हैं। तो इस तरह से आप नाराज़ नहीं हो, क्योंकि बोर्ड भी अगर करता है, ये बोर्ड का ही पैटर्न है, ये कोई हमने पैटर्न नहीं बनाया, बोर्ड ने ही ये पॉलिसी बनाई है, वही उसी को हम फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि ये सारी मेथड आपको समझ में आई होगी। आप मुझे बताएंगे कि आपके परसेंटेज कितने बने हैं। आप मेरे वीडियो देखिए, वीडियो देखने के बाद कैलकुलेशन कीजिए, कैलकुलेशन करने के बाद अपना नाम लिख के ज़रूर बोलिए कि सर मेरे इतने परसेंटेज इस साल बने हैं, तो आप कमेंट्स ज़रूर कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते एक नए विषय के साथ, तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।